दै भक्तोने खुब भाव थी जै स्वामिनाराई गईकालनी कथामा महराजे वर्तालमा मंदिने अंदर मुर्ती प्रतिष्टावो करी पगेरे लिलावावी येसी तरंग नी समाप्ति थाई 81 मा तरंग नो प्रारंब थाशे दुर्गपूरे अलबेलडो सभाकरी बेठालाल तेवे जिरन गड़ थी आव्याहे मंत सिंह भुपाल वडि धोलेरा बंदरना आव्यापूजाजी राजन दादाना दरबार माज्या बीराज्या भगवान प्रेमवडे प्राणामकर्या मनथ इनेमगन ब्रह्म मोलना वासि सुनो विनंति मारी जीवन मंदिरयमारा गाममा करवाचे कृपनाथ संतने आपो आग नाते आवे अमारी साथ जे जोये ते सामग्री सरवे आपिशुय विनाश ये विवानी सुनिहरी ये सेवातनी सुखराश महराज गटपुर ने विशे विराजमान छे ये वामा एक समय ने विशे महराज आदा खाचना दरबार मा संत सभामने मद्धे न्यान गोष्टियो करी रहाचे सभाने अंदर ये वामा जुना गटती जीरन गटती के दा जुना गटती है मन सी राजा अने धोले राज ना बंदर थी के ता धोले राज थी पुजा जी त्याना क्षत्री भक्त ये बनने भक्तो दादाखाचना दर्बार मा तियां बराबर ये समय आवे छे अने महाराजने प्रेम थी भक्तो प्रणाम करीन बियाज जोडिन महाराज ने प्रास्थना करा चेके महाराज आप अक्षरधामना अधिपती छो अन अमारा जेवा कहीं जीवोने सुखाप्पाने माटे आ प्रुथी पर पधार्य आपे गणी जिग्याए मंदीरों करीन भक्तोंने सुखी करिया चे तु महाराज अमारा शेहर ने विशेपन आप मंदीर करवा माटे आग्ने आपो संतोंने मोकलो अने जुनागडना जीना पए अमन सिंक राजा केता जीना पए ए महाराज ने प्रार्तना करे चेक महाराज जुनागडने अंदर खुब सारु मंदीर कराओ यहमा आपना स्वरुपोनी प्रतिष्ठाव करो जेती करीन अनेक ये विस्तार ना अनेक भक्तोने पन आनन्थाई सूख थाई अने एक सत्संग नो माध्यम बने कराण के कोई पन जिग्ये उनत जनन समय आतोमा के के स्थान जुए स्थान होय तो सत्संग कथा वारता दर्शन बदु सूख भक्तोने आवे स्थान वगर सत्संग माहल थाई नई बाकि आम कोई जिग्ये भेगा करवा ना और ने गरे भेगा करवान होय तो एक वार थाई बिए वार थाई पन कायम करवू अलग अलग जिग्या ये पछी होल करिन करवानों वेतोई पन जो मंदिर होई त्या नित्य सवारसां जारती स्तूती कथा वारता दून भजन थता होई त्यां बदाई भक्तों ने सेजे सानुकुलुरें बदाई ने सूखावे अने महाराज ने प्रातना करेचे महाराज आपे घणा जिग्या ये मंदिरों नी प्रतिष्ठावक मंदिरों करिया परन्तु महाराज चुनागड प्रदेश नियंदर सोरट नियंदर चुनागड नियंदर पन आप मंदिर करो एज रिते धोलेरा थी भगत आगा छे पुजाबै दरबार एके छे महाराज भाल प्रदेश मा धोलेरा नियंदर आप सरस मंदीर करो यमा संतोन यमारी साथे आग्निया करीन मोकलो के जना द्वारा संतोनी देखरेक नीचे आपनी मर्जी प्रमाने तियां स्खुब सारा मंदीर थाए बीजु महाराज मंदीर करावन उले खाले कई प्रार्थना करवा थी के मंदीर पन पूरु थाए यमा मंदीर माते पाच बजीर इतनु शक्ती जुई है आर्थिक शक्ती पन आर्थिक वस्तु नी पन जुई है खाली भक्तों नो भाव होए पन भाव माई पूरु ना थे मैं जी के पूरु ये तो मैं आओ न अमारे तियां पद्रामनी करोन थाल करोन तेमा भाव खाली फखुरु ना थे बुदी वस्तु लावी पड़े ये मंदीर करू होए तो ये खाली भाव तो होए पन साथे बुदी वस्तु नी पन जरूर पड़े कारण के आर्थीक पईसानू काम चे पईसा थी थाए भावी आपीशु अविनाश मंदीर ने अर्थे जे कई खर्च थसे जे कई वस्तु नी जरूर पड़े तमाम वस्तु अमे लावी आपीशु महाराज येनी चिंता कर्षो नई आपनी कृपा थी जे छे ते बदू अम कृपनू माटे छे अमारू छे नई खाले अची बदाई भक्तोय महाराज ने एवी पन प्रार्थना करेक महाराज आमे जेजे मंदीर ने माटे सामगरियों जोईशे तमाम लावी आपीशु एवरी ते बदाई भक्तोय एमंसी राजा वगेरे जुनागडना भक्तो अने पुझाभाई दरबार अगेरे दोलेराना भक्तो अबंने भक्तोय महाराज ने प्रार्थना करी महाराज संतो ने लए आग्न्या करी न अमारे तिया मोकलों ने खुप सारू मंधीर थाए मंधीर ने अर्थे जेकई जरूरी आत तमाम सामगरी अमे लावी आपीशो नावरित प्रार्ष्थ्ना करी महाराजे जाणियुग भक्तों नो भावपन साचो छे और समरपन छे जहां भक्ति और प्रेहम और समरपना बेई वस्तू भेगु ठाई कांड के कहीपन सारकारी जेखाए, तक्यों लगारे थाए, 15 मोटु पन होई ते शारू कारिय देखाए, वंगर समरल ये सारू देखाए ने, खाली भेगा थावानु होई, पाँच पचिस जणाने ने, एक नानी सभाज करवी होई, तो जने आवानु होई, आमंत्रा न तरीकियाने तो जने आयोजन करवानु होई, जने आयोजन करवानु होई, जने आयोजन करवानु होई, जने आयोजन करवानु होई, जने आय प्रकार नुगराबर। इम आ देश मा तो विशेश करूँ पड़े। तो एक मंदीर करूँ ए तो मा बदीज प्रकार नुजुएग। अमा खाली कोक ने आववानुजुए आविन जत्रियों ने के बहुत चिन्ता ना वे पन जने जहाबदारी पूर्वक जारे साइवा करवानी था एतियारे। विशेश समर्पन नी जरूपड़े। समर्पन वाला हो एतियारेक एक सारू कारिय था एने देखाए। महाराज के का बदा भकतो प्रेमी पन छे ने समर्पीत पन छे पोतानु तन मन दन बदू भगवान ने सत्संग नर्थे करी राखेलू छे। महाराज अमनी भाव ना जानेन राजी थिया। एवा सुनि नंब्रव अचन थया प्रगत प्रभू प्रसन ब्रह्म मूनी प्रत्य तेह स्थान कहे वचन स्री भगवान। स्वामी जाओ तमे जुनागध मंदिर कराओ त्याज इद्रध हेमंत सिंहना साथे जाओ शुषो भीत मंदिर कराओ। महाराज भगतो ना भाव ने जानेन महाराज ब्रह्मान स्वामी ने आखना करओं कराओ। पच्छे धोलेरा बंदर काजे, शुभ आग्न्या करी महाराजे, अद भूतानंद स्वामी सनाथ, वली पुजा जीने मुख्या साथ, प्राणपतिनी आग्न्या प्रमाने, बन्ने मुणी गया छेते टाने, रुडा मंदीर कराव्या सारा, अति नवतम ओपीत न्यारा, तोलेरा नी अंदर महाराजे, अद भूतानंद स्वामी ने मुख्या के, तमें पुजा जी दर्बार नी साथे जाओ, अने त्यां तमें खूब सारू मंदीर कराओ जो एवरिते बनने संतों महाराज मंडल सहीत अने भक्तों नी साथे बनने स्थान मां मोकल्या छे बनने संतोय महाराजी नी मर्जी प्रमाणे न भक्तो ना भाव प्रमाणे त्यां खूप सारा मंदीरो जोत जोता मां तैयार करिया छे हवे स्री हरी सह जानन्द गढ़ पूरेर या सुख कंद प्राग जीदवे नीपासे प्रीते कथा सूने नटवर नीते ब्रह्म वैवर्तव नामे पूराण ते वंचावे छे जीवन प्राण वडि पंचम सकंध जरूर ते पण वंचाव्यो धारी ने उर कथा पूराण थाई छे जारे तेनी समाप्ति करी छे त्यारे पूराणी नू करियो छे पूजन स्री हरी वरे थाई प्रसन्न महाराज वे गटपूर ने अंदर निवासकरी ने रया छे अने नित्य महाराज अलगलग ग्रंथोनी कथा महाराज नित्य वंचावे छे महाराज कोई पन स्थानमा कोई पन जिग्याय होई पन कथा महाराज ने कथा वारता तो चालुज होई महाराज ब्रह्म विवर्थ पूराणी कथा वंचावे छे महाराज संतो पासे अथ्वा प्रागजी पूराणी वगेरे कोई ब्राह्मन भक्तो होई इद्वान यमनी पासे महाराज नित्य कथा ओवन्चावेन पछी महाराजेना पर कथा वारतानु विवेचन पण करे प्रश्णा उत्तर था एरिते महाराजेनो नित्या नियं चेमा महाराज ब्रम्भवर्थ पुरान नी कथा करावाजे अपकेके पुरूती पज महाराज भाग्वत्जीना पंचम सकंद्री पन महाराजे कथा करावड़ावी चे पंचम शकांदर ले भरजी न आख्यान नी कथाय माँ इश्रेशावाज एवरीते महाराजे बन्ने ग्रंथों नी कथा करावी कथा पूरी थे ले महाराजे जाते स्वयम पुराणी नी केता प्राग जी पुराणी असेनी महाराजे पुजान वगेर करी बेट दक्षिना वापी काथानी समाप्ति थाई महाराज कुब राजी थेया अन्नकूट अन्नकूट दी पोच सवी तनो कर्यो छे उत्सव ती घणो पोता तना माता पीता जेह तेनो जन्मोच सव आव्यो येह तेनो कर्यो मन मा विचार जावु व्रत पूरी विशे सार इच्छारावने राम प्रताप संत हरिजन साथे आप पचे त्याथ कितो तत काल वालम विचर्यावर ताल स्री लक्स्मी नारायन पावन तेम नाकर्या जाई दर्शन पचे पोतानो अक्षर मेल तेमार याचे सुन्दर छेल भक्ति धर्मनो जन्म दीवस तेनो भुद्सव कर्यो अवश्य अवश्य महाराज गटपुर्ण अंदर घणासमय सुधी निवास करी त्या महाराज गथावारता वगेर करी संतो भक्तोने सुखापे चे यमा बराबर दिवालेना दिवस्वाईवा महाराज अनकोटोत्सो कर्यो दिपोत्सो खुब दाम धुम्थी गटपुर्णे विश्य कर्यो अने पच्छी दिवाले पच्छी कार्तक सुधेकादस यने पूर्णी मालकबग अब ये दिवस धर्मपिताने भक्ति माताना जन्म दी ये सावे छे पाण ये वर्तालने अंदर जैन करीशो येव महाराजे तांग आमे चाहित कार्तिकी समय ये महाराज नित्य वर्तालमा करता अने चाहित्री समय ये महाराजे वर्ताल जवानों निर्णे कर्यों महाराजनी साथे धर्मकोड माती इछाराम रामप्रताफ गेरे संतो भक्तो नों समुधायी छे बदाये निले इन महाराज वरताल गया छे वरताल पहुंचे आ महाराज सवती पहला मंदिर माझे लक्ष्मी नाराण देव गएरे देवना दर्शन करिया महाराज पन पोतानी रीत द्वारा महाराज जारे जारे वर्ताल आवे तो पेला मंदीर थिया पची तेते देवना दर्शन करीन पचीज सभाव मा कि बीजे जी गे उतारा पाणी ठाकुर जी जमाड़नों गरे करता लिए मुझब आपने पण क्यारे कोई तीर स्थानों मा जेए कोई मंदीर आविया वे मंदीर आगे तो सवथी पेला बीजी सेवा करता पेला महारात न दर्शन संतो न दर्शन ये करे आपची सेवा मा लागिए तो बीजु कई करी जे कई सेवा होई ते परतु सीदु आविने संतो पन दूर थियाया होई अन जो महाराज पोटी गिया होई तो वही पगवान जागे पगवान दर्शन करे पची ठाकुर्जी के अन पाणी इले पण सीधा हावी ने ठाकुर्जी जमाडे के बीजु कई थाई नहीं अन भक्तो पण यहाँ होई चेक इन थी इंडिया जाए तो सवति पेलाग यहाँ नियों वही के वर्तालारी क्रिष्ण महाराद न दर्शन करवा के मुटा सत्पुरुष्वन ना दर्शन करी गुरुजी ना दर्शन करी पची ठाकुर्जी जमाडता होई के टला भक्तो को ची यहाँ थी आयो गयाँ इंडिया तो को गन्षा महाराद न चाहिं थे अमदावाद वर एयरपोर्ट पर उत्रे पचपाचा ते न न आए धोवे बिजय दी उसे पाचा ठेक लोई आए बरत बाई मोखा सनवाडा एक और लोई आता त्यारे यहाँ आव भक्तो न यहीं भाव ना निष्ठा होई महाराज राजी थाई ने यहना उपर आपने पन क्या रे को यही तीर-ठी आत्रा करवा निकला हो यह पोर को इस्थान मा गया हो यह तो महाराद न दर्शन करिए पाची बिजु करिए निया महाराज पन भरतालमा पधारिया छे जोज जोतामा कार्तक सुधी एका दसी अने पूरुणी मावगेरेना दिवस्वायवायमा धर्मदेव प्यक्ति माताना जन्मोच सवो करिया लाखो ब्रामनोंने महाराजे तियां जमाईडा छे दक्षीना वापी बदायने खुब तुरूप्त करिया एवमा सांजनों समय थयो कार्तक सुधेका दसी नो अने महाराजे मूट्टी सभा भरेन मंदेरना पटांगणमा सभा थाई छे अने सभा नेंदर महाराज स्वयम बिराजमान चे संतो बोक्तो देशान तरो थी कार्तिकी समयो कर्वा माटे वरताल आवेला था माम ती या अपन बिराजमान चे कारण के यवरद आब पातोद सौवकण पच्छी आवेन त्या कार्तक वद बार आस यवरताल नो देवनो पातोद सौव आवे त्यार योक्ते महाराजे दिया प्रतिश्टा करीजी लक्ष्मि नारायन आगेव सभामा बीरा ज्यावा सुदेव उंचु सिहासन दिप्यमान ते पर्शोबे सुंदरवान ब्रह्म मोल नि दिव्य सभाय महा मुक्त साथे समुदाय एवा ओपेछे जग निवास निज भक्त साथे सुख राश मोटा भाय ने इच्छा राम निज पुत्र सहित तेठाम तेपन बेठा योग्य आसन गणामन माथ इमगन मुक्तानन्द गोपाला अनन्द मुल जिवर नि सुखकंद यादित्यागी संत समग्र बेठा अनन्द पामी ने अग्र महराज लक्ष्मिनारान देवना मंदिर नी पासे खुब मोटी विशाल सभान यंदर बिराजमान थेयाँ महराज माटे सरस्मजानन उंचु औने देदिप्यमान सोगाय मान येव सरस्मजान उ महराजनन आसन सियासन करियू छे यमा स्वय महाराज बिराजमान छे अख़ए ब्रह्म मोलनी केता अक्षर धामनी दिव्य सभा बिराजमान हो येवा दिव्य दर्शन थाई रहाँ छे महाराज मुक्तो, संतो, भक्तो बदाय महाराजनी आगल यथा योग्यस्ताने बदाय बेठा छे येमा महाराजना मोटा भाई केता राम प्रताप जी महाराजी, इच्छा राम जी महाराज बगेर उताना पुत्रो सहीत सभामा बिराजमान छे मुक्तानन स्वामी, गोपानन स्वामी, मुर्कुंद ब्रमचारी केता मुर्जी ब्रमचारी बगेरे तमाम त्यागी संतो पार्षद वेपन यथा युग्युस्थाने बिर्याजमन छे विप्र शिवराम मयाराम दिनानाथ आधी ते ठाम सोम सुराने उत्तम राय एमंत सिंह जी राजा केवाई भगुजी नामे पार्षद जे रणछोड गोविंदादी ते जयारमा ललिता आधी पावन गंगामा आधी निर्मलमन विजा हजारो जे हरिजन सभामा बेठा छे ते पावन अविली ते सभान यंदर देशान तरो थियावेलान वडिल यवा तमाम नाना मोटा आबाल ब्रद तमाम हजारो भग्तो ये सभामा विराजमान छे पछे सुनता सर्वे समाज मेर करी बोल्या महाराज पछे तमाम संतो भग्तो निसभामा महाराज कृपा करी न बोल्या छे मोटा भाई इच्छाराम साथ बोल्या मदूर वचन नाथ ए मोटा भाई हे इच्छाराम मारु आक्य सुर्णोय भीराम तमारा पुत्र माथी बेतन होय निर्मल पुन्य पावन एक एको पुत्र आपोय मने ते विक्ति कहिये छिये तमने करवी छे धर्म धूर स्थापन एवी इच्छा छे अमारे मन दत्त पुत्र आपी करी ने स्थापिशू आचार्य पद बेने आपिशू एवु सुनिने ते बन्ने भ्रात मानिली धी ते वाला निवात मुटा भाही ना निर्मल तन अयोध्या प्रसाद जी पावन नाना बंधु ना पुत्र रतन रगु वीर जी नामे पावन ये बे पुत्र ने लिधावुत संगे अक्षरपति ये रूडे रंगे लो ये सभान यंदर महराजे पछी बन्ने भायोना एक एक पुत्र ने दत तरीके दतक पुत्र तरीके महराजे स्विकायरा चे महराजने जारे धर्मकूल पेला आयो त्यारे महराजने तो पेला गई मुझ नहीं महराजने त्यागी सभाव प्रमाणे महराज किदू अने मुक्तानन स्वामी नो वगेरे संतो नो आगरहतर ले तो धर्मकूल ने पेला बोला आयो अधा ये बोव आगरह किरे हो त्यारे अने धर्मकूल आयो पछी महराजने तो ये इच्छा नती के धर्मकूल नेज गादे ब्याहाड़ू पण मसद्गूरू संतो ये मुक्तानन स्वाम यगेरे संतो ये महराजने प्रारतना करीग महराज आपना कूल माथी योग्य होई ये वाँ धर्मकूल माथी 2 जे चेमने आपनी गादी सोपो कारण के त्यागी माथी त्यागी जो मुख्याद पदे राखिये तो ए ग्रहस्त भक्तों ने केस त्यागियों ने दिक्षा आपे पने इरिते बेनों मा येने मंत्रा आपके पची बेनों मा दिक्षाव आपी ये त्यागी थी अगुरू छे काराण कि बीजा संप्रदाय मा होई छेऊ पने महाराज ने के दुके आपना संप्रदाय मा त्यागियों ने मरियादा अने धर्मनियम ये बदाय ना यथा योग्यताने माटे कोई आपना परिवार मा थी धर्मकुल मा थी जी कोई ने गादी आपन बदाय संतों ने मुक्ताने संतों ने खुब आगरह तो पची ऍच्छु बदाइने सभामा वेचु पोता हैँ पीदून महाराजी आर्ती करिन बदागी किbellिघूर थी हमारा स्थाने आ वासु देवनन ननित वरणी छे यहाने हमें अमारा स्थाने ब्यसारी возмож booking यहा है उली पड़ैं अधिकाल पड़ini पझी अने वार ब्यसार श shortest्ल जे क इच्छारा म्यमना पुत्र रखुविर्जिया बन्यने महाराजे पोताना दत पुत्र तरीके ग्रहन करिया अने पोतानी गादी उपर पोतानी गादी उपर तन बन्यने बेसार्या धारी मन धर्म धूरंधर सोपी तेनिवार आप्यो आचार्य नो अधिकार पची महराजे तियां बनने रगुविर्जी औन आयोध्या प्रसाजी या बनने आचारियों महराज ने धर्मदूरा सोपी औने आचारिय पदनो अधिकार आपयो औने ये जग्या तियार मंदीर नी पाछड तियां ऊटामा वर्ताल लिएंदर मोझूद छे जा महराज वस्त्राभुषण सार अती उत्तम नाना प्रकार हता पोताना आस्रित जे तेमने आग्न्या करी छेते पुजा करावी सर्वेनी पासे बन्ने आचारियनी अविनाशे पछे संतो भक्तो ये पहला तो महाराज वस्त्राभुषण वगेरे पेरावी नाना प्रकार तेमनी पुत्रों पछे बोल्या स्री भगवान हे पुत्रों सुनो दैने ध्यान बन्ने आचार्योंने महाराज वाद करे छे छे आ स्री कृष्ण मा आपना इस्ट मनमा सम जीले जो स्पष्ट तेह तना मंदीर पावन घणा कर्या छे मेजे स्थापन तेमा मुख्य मंदीर छे बेय तमने सम जावु छो तेह स्री नगर मा नर नारायन तेचे मुझ रूपे तारायन वडी लक्ष्मी नारायन देव व्रत पूरी मा स्थाप्या छे एव ये बे मंदीर नामध्य भाग भरत खंड मा कर्यो वी भाग महराज केई छे कामे जब मंदीरो कर्या छे एमा मुख्य वरतालने अम्दावाद आब ये मंदीरो छे एमा अम्दावाद ने अंदर नर नारायन नी स्थापना करी अने वरतालने अंदर लक्ष्मिनारायन देव अगरे नी स्थापनाव करी अमारा स्वरुपनी प्रतिष्टा करी अने आब बन्ने मध्य भाग मा भरत खंड नामध्य भाग मा आवे छे लवपर उत्तर देश बदो अम्दावाद देश मा आवसे अन दक्षिन देश बदो वरताल देश मा आवसे इरते महाराज बे विभाग करी अन बन्ने जिग्य एक एक आचार्यों नी स्थापना करी लक्ष्मी नारायन नो जे विभ देश विभ उत्तर भाग करेऊ छे एश तेनो आपो छुँँ अधिकार अवद प्रसाद ने आवार हवे दक्षिन भाग मा वास तास लक्ष्मी नारायन सुख रास रगुविर्जी ने स्वाप्यों छे एह न थी ए विशेकाई संदे महाराज के उत्तर देश बदोई अयोध्या प्रसाद जी ने स्वाप्यों छे ने दक्षिन देश रगुविर्जी महाराज ने स्वाप्यों छे एव रिते महाराज बनने देशो ना आचारियों निमणुक करी छे यह उक्यावाई छे के यह समय दरम्यान पन कोने कया देश नी स्वाप्यों करवी तो यहना माटे पन के चिठी ओ मुकिन यथा जेना अथमा जी आवे पची महाराज की द्वामा थी जे विभाग जे देश मावे ने यह देश नी संभाळ राखवी रग्यूर्जी महाराज पाच यह वरताल आयो लक्ष्मिनाराने देव नहरुनाराने देव मा योध्या प्रसाज्य आवे एक वार बे वार ने त्राण वार यह उत्यू अगराम प्रताप जी महाराज ने वी इच्छा दिग बे अंद वरताल देश नी थाई पन तेम चे त दूरायमने संभाले दावत देश केता उत्तर भागनी एध्या प्रसाजी महाराजे संभाले पोत पोता ना जे देश यह ते साच वजय नी संदेह नीज देश ना जे हरी जन आपे वस्त्रवल इधन अन्न तेने तो सुखे थीले जो तमेह आग्या करिये छेये अमे नीज देश वीना हरी जन आपे भेट वस्त्रवल इधन ते ग्रहन कोई न कर्षो अमारी आग्या लोपन कर्षो कर जो धर्म नीरक्षात मे एवचन कहिये छिये अमे अवद प्रसादर घूविर बन्य पुत्र महामती धीर अमारी इच्छाए आणिवार अमे आप्यो छे आधिकार अमारा कूल ना बी जाहोय तेनो दावो न थियामा कोय येम वातक रिखनी रीते लेख पत्रक लखाव्यो छे प्रीते पछी महाराज किदू के जे उत्तर देशना भक्तो होय ये बदाए अमदावाद गादी मा रगविर जी महाराज नी अध्यप्रसाद जी महाराज नी सेवा पुजा वगरे कर जो दक्षिन देशना भदा भक्तो होय ते रगविर जी महाराज नी सेवा पुजा अर्चना वगरे कर जो अन बन्ने विभागना आचार ये पोत-पोता ना देशमा मंदिरों नी वगरे प्रतिष्ठा वगरे विधी कर जो आज रहे ते महाराज आगना करी महाराज के कानी अंदर आ बे आचार ये उने स्थाइपा येमा पाछा बीजा कोई तमाम धर्मकुलना बधाय जे कई होय बधाय ने पाछो कोई अधिकार लागतो नाथि जे समय जे आचार ये होय येने ते ते एक सेवा कर वी पंची बधाय काना के वहाला विश्णों सम्प्रदाय मां तो के हो जे के डधाय जन में बधाय विश्णों आचार ये ते एक बेर न ये मां तो किट लाई ओय और नन तोय पन यहां धर्मकुलमा महाराज यहू राख्यूने जे आचारेपद पर बेश एज आचारी अने एज एज उकते जे एमनी सेवा छे एते संभाड़े पछे महाराज क्यों धर्मकुलमा बीजा बेदा हो यहनों कोई दाओ पाछो नथी परन्तु एक आचारे होई एना पछी जे यथा युग्य धर्मकुलमा थी कोई आचारे पदने लायक होई सदगुणी होई धर्मने विश सावधान हो यहा बीजा कोई ने आचारे तरीके निमी शकाई परन्तु बधाज नो दाओ यूकई यह मान न थी जे जेनो अधिकार छे माराज के ते देश मा ते ते जे जेनो ते सोपी दिधा येवो देश नो विभाग गिदो एविरिते करे छे चरित्र आस्रीत ने करवा पवित्र ते दिव सहती एकादसी हरी हरी जन मन वसी करू जागरण सर्वे त्याई गणो मोध थयो मनमा ये दिवसे कारतक सुधी एकादसी नो दिवसतो ये दिवसे महाराजे आचार्योनी स्थापना करी एकादसी होवा थी रातरे बदाई भक्तो ये जागरण करी आने आनन्द उत्सव दून किर्तन वगरे करी महाराजनी आगल बदाई बजन करूचे भक्ती करी चे पचे द्वादसी ने दिन सार रसोई करावी निर्दार विप्रने जमाडया दैमान तुरुप्त करी ने आपय पोताने विप्रवाला छे अती नित्य जमाडये छे मुक्त पती निज अंग जानी अल बेलो खान पान करावे छे छेलो विप्रद्वाराये पोते जमे छे, ते प्रगट प्रभुने गमे छे, पचे संत अने हरी जन, ते मने कराव्या छे भोजन महाराज ने ब्रामण अती वाला छे, महाराज ब्रामण ने दान दक्षिनाओ वगेर आपे जमाड़ा छे, नित्य महाराज ब्रामणों ने जमाड़ता नित्य खानपान वगेरे करावी ने ब्रामणों ने राजी करे छे, संतो भक्तों ने पंक्तियो करीन, अमने महाराज खुब पिरसीन जमाड़ा छे स्वामी नारायन सुखकार नित्य लिला करे चे अपार वट पत्तन मा सिह जीत तेने दर्शन आपया जीत साथ दिन रहिया तिया दयाल पचे वालो आविया वरताल इर ते वरताल मानेक लिलाओ करी बराबर पचे अरुद्रा थी सिह जीत आएवा चे लेग दखाब सिह जीत लेग कोण से मने एक जेट नू नाम न थी खवर पन वड़ोद्रा थी कोई भगतो आएवा यहने महाराजे दर्शनाय पा अने तिया वड़ोद्रा गई आछे तिया साथ दिवस रोका इन फरी महाराज पाचा वरताल पदायरा थी एरिते महाराजे वरताल मा अत्यार विराजमान छे जुना गड़ मा आने दोले रामा मंदीर माटे संतोने मोकल्या आचारियोनी स्थापना करी इती स्री मदेकांतिक धर्म प्रवरतक स्री सहजानन स्वामी शिष्य भुमानन मुनी विर्ची ते स्री गणशा मिल्याम रुथ सागरे उत्रार दे आचारिय स्री एध्या प्रसाजी राम शरण जी सम्वादे श्री एरी गटपूर विशे रहिया थका अनकोट उत्सव कोते करावयो ने दत पुत्र करीने बे आचार्यने स्थापन कर्या ये नामे एक्यासी मो तरंग समाप्त थयो बलो घनश्या महराज नी जे श्री पतेम स्रीधरं सर्वदे विश्वरं भक्तिधर मात्मजं वासुदेवं हरे माधवं केशवं कामदं कारणं स्वामिना रायनं नीलकंठं बजे स्रिगनश्या महराज नी